हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं स्टॉक मार्केट की चार ऐसी बड़ी हाई ग्रोथ कंपनियां जिनका quarter three F Y twenty three का रिजल्ट आ चुका है सामने। इन कंपनियों ने रिजल्ट के साथ साथ अच्छा डिविडेंड अनाउंसमेंट किया है कि नहीं वो भी पता चल जाएगा आज की इस वीडियो के अंदर। तो वीडियो को ज़रूर से एंड तक देखते रहना। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। सबसे पहले कंपनी आ जाती है Pidilite Industries. Pidilite Industries की बात करें, कंपनी का स्टैंड अलोन रिजल्ट प्रेजेंटेड है, सारी अमाउंट वो करोड़ में बताई गई है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर रिजल्ट को कंपेयर करेंगे, ये इस क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट देखने को मिल जाता है। कंपनी की इनकम की बात करें तो revenue from operation and other income को मिलाकर कंपनी का टोटल इनकम इस क्वार्टर के अंदर two thousand seven hundred twelve point ninety one crore rupees का कंपनी का टोटल इनकम है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर इनकम में गिरावट आई है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले इनकम में एक बढ़ोतरी देखने को मिल जाती है। कंपनी के एक्सपेंस की बात करें तो कॉस्ट ऑफ रॉ मटेरियल के अंदर एंड अलग अलग बहुत सारे एक्सपेंस को मिलाकर कंपनी का टोटल एक्सपेंस देखने को मिलता है two thousand three hundred nine point five crore rupees का। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी के जो एक्सपेंस है वो कम हो, मतलब आप लोग बोल सकते हो थोड़ा बहुत कम होता हुआ नजर आ जाता है। बाकी यार ओवरऑल इस कंपनी के income and expense quarter and quarter base के ऊपर थोड़े से कम हुए हैं, पर टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। ये सारी चीज़ें यहाँ पर शॉर्ट टर्म के लिए ज़रूर से इम्पैक्ट होती हुई नजर आएगी। बाकी इस कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करें तो two hundred ninety six point twenty six crore rupees का कंपनी का नेट प्रॉफिट देखने को मिलता है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी के नेट प्रॉफिट में मैसिव डाउनफॉल देखने को मिल जाता है। बाकी इस कंपनी के यहाँ पर अर्निंग पर शेयर भी आप लोग देखने जाओ तो फाइव पॉइंट एटी थ्री रुपीज़ पर आ चुका है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले ऑल टाइम लो के ऊपर जाता हुआ नजर आ जाता है पिछले एक साल का। अभी यहाँ पर से सवाल यह जाता है कि यार Pidilite Industries का जिस प्रकार का रिजल्ट आया है, मेरे हिसाब से तो भाई ख़राब रिजल्ट है, पर इसका मतलब ये नहीं है कि यार इस कंपनी के अंदर बेच के निकल जाने का। कंपनी के अंदर क्या करना है वो भी डिस्कस कर लेते हैं। तो देखो कंपनी के शेयर में आप लोगों के लिए मैंने कुछ लेवल्स बना कर रखे हुए हैं जहां पर खरीदारी और बिकवाली करने के मौके हैं, जो आप लोग इस कंपनी के अंदर खरीदारी करना चाहते हो। और मेरे हिसाब से यार इस कंपनी के अंदर खरीदारी करने के अच्छे मौके मिल रहे हैं। अभी शॉर्ट टर्म के लिए भले ही ये कंपनी का शेयर गिर रहा है, खरीदारी करने के अच्छे मौके मिल रहे हैं। मेरे को ऐसा लगता है कि ये कंपनी के शेयर में अभी यहाँ पर से दो हज़ार पचास साठ रुपये के आसपास कंपनी का शेयर आता है, तो आप लोग ज़रूर से इस कंपनी को एक्यूमुलेट करके चल सकते हो। मैं पर्सनली मेरी बात करोगे तो यार मैं भी पर्सनली यार दो हज़ार साठ रुपये के आसपास आता है कंपनी का शेयर, तो थोड़ी बहुत क्वांटिटी अपने पोर्टफोलियो के अंदर ऐड करने का सोच रहा हूँ। बाकी यार सबसे पहला सपोर्ट देखने को मिलता है दो हज़ार तीन तीन सौ रुपये के ऊपर और दो हज़ार एक सौ नब्बे रुपये पर, ठीक है। ये दोनों अच्छे सपोर्ट जोन है। बाकी यार इस कंपनी के अंदर खरीदारी करने के लिए तो मेरा सजेशन यही रहेगा कि यार दो हज़ार एक सौ पचास साठ रुपये के आसपास इस कंपनी के अंदर खरीदारी करके चल सकते हो, ठीक है।
एक चीज़ ज़रूर से याद रखना, कंपनी के शेयर में यहाँ पर से शॉर्ट टर्म के लिए कुछ एक्सपेक्टेशन मत रख के चलना। मतलब शॉर्ट टर्म में यहाँ पर आप लोगों का पैसा डबल हो जाएगा, ट्रिपल हो जाएगा, ये एक्सपेक्टेशन मत रखना। पर आने वाले पाँच साल के अंदर ये कंपनी एक बहुत ही अच्छा रिटर्न कमा कर ज़रूर से दे सकती है। आप लोगों को बता दूँ, पाँच साल का चार्ट पैटर्न मैं आप लोगों के सामने ओपन करता हूँ। आज से पाँच साल पहले ये कंपनी का शेयर मात्र मात्र ऑलमोस्ट नौ नौ सौ रुपये पर ट्रेड हुआ करता था, ठीक है। नौ सौ रुपये, नौ सौ, आठ सौ सत्तर रुपये के आसपास कंपनी का शेयर ट्रेड हुआ करता था और ये कंपनी ने दो हज़ार तीन सौ, दो हज़ार नौ सौ रुपये तक की यहाँ पर रैली दिखा दी है। ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट इस कंपनी ने अपने शेयर होल्डर्स को यहाँ पर साढ़े चार गुना के आसपास पैसा बना कर दिया है, साढ़े तीन चार गुना के आसपास, जो पाँच साल के अंदर मेरे हिसाब से बेहतरीन रिटर्न है लार्ज कैप कैटेगरी के हिसाब से। और इस कंपनी ने कोविड नाइन्टीन में कुछ खास बड़ी गिरावट भी नहीं दिखाई दी, मा, मात्र यहाँ पर बारह पंद्रह परसेंट कंपनी का शेयर गिरा और थोड़ी देर के बाद ही ये कंपनी के शेयर में एक अच्छी रैली आने लगी। तो इसलिए मेरी यहाँ पर व्यूअर्स एंड सब्सक्राइबर को यही यहाँ पर सलाह रहेगी कि यार भाई इस कंपनी के अंदर होल्ड एंड कंटिन्यू करके चलना और जो दो हज़ार साठ रुपये पर आता है तो इस कंपनी के शेयर में और एडिंग करके चल सकती हूँ, ठीक है। अभी यहाँ पर बात कर लेते हैं अगली कंपनी के बारे में। अगली कंपनी आ जाती है Sona B W L. Sona B W L की बात करें तो इस कंपनी का स्टैंडअलोन रिजल्ट प्रेजेंटेड है। सारी अमाउंट्स है वो मिलियंस में बताई गई है और one million is equals to ten lakh rupees होता है। तो ये चीज़ आप लोग ज़रूर से ध्यान में रख के चलना। बाकी इस कंपनी के क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर रिजल्ट को कंपेयर करेंगे, ये इस क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट देखने को मिल जाता है। कंपनी की इनकम की बात करें तो revenue from operation and other income को मिलाकर कंपनी का टोटल इनकम इस क्वार्टर के अंदर six thousand two hundred eighty seven point seventy six lakh sorry million rupees का देखने को मिलता है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी की इनकम में एक अच्छी बढ़ोतरी होती हुई नजर आ जाती है। बाकी इस कंपनी के एक्सपेंस की बात करें तो कॉस्ट ऑफ रॉ मटेरियल के अंदर एंड अलग अलग बहुत सारे एक्सपेंस को मिलाकर कंपनी का टोटल एक्सपेंस इस क्वार्टर के अंदर five thousand fifty three point thirty four million rupees का कंपनी का टोटल एक्सपेंस है। जिस प्रकार से कंपनी की इनकम बढ़ी है वैसे वैसे थोड़े थोड़े कंपनी के एक्सपेंस भी बढ़ते हुए नजर आ जाता है। बाकी इस कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करें तो यार इस कंपनी का नेट प्रॉफिट 955.93 मिलियन रुपीस पर ट्रेड हो रहा है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले एक साल का लाइफ टाइम हाई के आसपास ट्रेड हो रहा है, जो भी एक बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है। इसी के साथ साथ यहाँ पर हम बात करें अर्निंग पर शेयर की तो अर्निंग पर शेयर भी यहाँ पर one point six three rupees पर ट्रेड होता हुआ नजर आ जाता है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले एक अच्छा जंप देखने को मिलता है। ओवरऑल इस कंपनी का भाई Sona B W का बहुत ही बढ़िया रिजल्ट है, जिसको यहाँ पर Sona COMSTAR भी बोलते हैं कुछ लोग। बाकी यार इस कंपनी ने यहाँ पर से अपने शेयर होल्डर्स को रिजल्ट के साथ साथ डिविडेंड का भी अनाउंसमेंट किया है। डिविडेंड यहाँ पर एक रुपये अट्ठाईस पैसे पर शेयर का यहाँ पर रहने वाला है। और इस डिविडेंड की रिकॉर्ड डेट की बात करें तो छः फरवरी 2023 यहाँ पर मंडे के दिन इस कंपनी का रिकॉर्ड डेट देखने को मिलता है। बाकी यार ये जो डिविडेंड है रिकॉर्ड डेट के तीस दिन के अंदर ही अंदर आप लोगों को पे कर दिया जाएगा आप लोगों के बैंक अकाउंट के अंदर। अभी यहाँ पर से कंपनी का रिजल्ट तो भाई शानदार आया है आज के दिन, इसी वजह से यार अच्छी तेजी भी कंपनी के शेयर में देखने को मिली है। आप लोगों को यहाँ पर दिखाऊँ तो यार कंपनी का शेयर ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट आज के दिन तीन परसेंट के करीब भागता हुआ देखने को मिला, ठीक है। अभी यहाँ पर से इस कंपनी के अंदर क्या करना चाहिए वो डिस्कस कर लेते हैं। ऑलरेडी ये कंपनी का शेयर यहाँ पर से एक बहुत ही अच्छी रैली के बाद आप लोग देखने जाओगे तो यार स्टॉक मार्केट में कंपनी लिस्ट होने के बाद तीन सौ साठ रुपये के मतलब तीन सौ छत्तीस रुपये के आसपास कंपनी का शेयर लिस्ट हुआ था। तीन सौ रुपये ही मान लो, क्योंकि यार लिस्टिंग प्राइस यहाँ पर तीन सौ रुपये के करीब थी। तीन सौ रुपये का शेयर ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट आठ सौ रुपये हो चुका था। कंपनी ने अपने शेयर होल्डर्स को यहाँ पर एक सौ पचास परसेंट का रिटर्न कमा कर दिया था, ठीक है। एक सौ पचास परसेंट का रिटर्न कमा कर दिया और उसके बाद बड़ी सी गिरावट आई है, ठीक है। तो यार ये चीज़ याद रखना, ऐसी यहाँ पर ग्रोथ कंपनियों के अंदर जो मैं आप लोगों को दिखाता रहता हूँ, ये जो कंपनियाँ होती है ना बहुत ही ज़्यादा हाई रिस्क की होती है और इन कंपनियों के अंदर बॉटम पे आप लोग खरीदारी कर लेते हो तो आप लोगों को इस कंपनी के अंदर अच्छा प्रॉफिट मिलने का पॉसिबिलिटीज बढ़ जाता है, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पर इस कंपनी को ज़रूर से ध्यान में रख के चलना। बाकी रही बात इस कंपनी के अंदर इतनी बड़ी गिरावट आने के पीछे का एक ही कारण था कि यार कंपनी का यहाँ पर से जो वैल्यूएशन है वो बहुत ज़्यादा चला गया था, मतलब 130 150 के पी पर इस कंपनी का शेयर ट्रेड हो रहा था। तो इतनी हाई वैल्यूएशन के ऊपर कोई भी आ, कंपनी नहीं टिक पाएगी ज़्यादा लंबे समय तक, तो यार इसीलिए ये कंपनी के शेयर में गिरावट आई है, ठीक है। इससे आप लोगों को घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। मेरी आप लोगों को यही सलाह रहेगी, जो आप लोगों ने ऊपर के लेवल्स के ऊपर, बहुत ऊपर के लेवल्स के ऊपर सात सौ आठ सौ पर खरीदा है तो आप लोग इस कंपनी के अंदर बाय ऑन डिप करके चल सकते हो। बाय ऑन डिप करने के लेवल्स की बात करें, चार सौ रुपये का लेवल, तीन सौ छत्तीस रुपये और तीन सौ रुपये का लेवल है। ये लेवल्स के ऊपर थोड़ी बहुत क्वांटिटी ऐड करके चलना। एक चीज़ ज़रूर से बोलूँगा, Sona COMSTAR ये कंपनी पार्ट्स बनाने वाली कंपनियों में सबसे बेहतरीन अच्छा परफॉर्मेंस करी है। अभी आप लोगों को एक यहाँ पर डिटेल वीडियोस हमारे आने वाले हैं बेस्ट स्टॉक टू इस सेक्टर के, मतलब अलग अलग सेक्टर के बेस्ट स्टॉक्स कौन से है उसके ऊपर मैं डिटेल वीडियो बनाने वाला हूँ। उसमें मेरी यहाँ पर मैंने पूरा एनालिसिस किया ऑटो सेक्टर में, एसेसरीज जो सेक्टर है उसका, ऑटो एसेस एसेसरी सेक्टर या एसलरी सेक्टर, तो यार उसका यहाँ पर एनालिसिस करने के बाद मेरे को Sona COMSTAR बहुत ही अच्छी कंपनी लगी है। तो यार इस कंपनी को होल्ड एंड कंटिन्यू करके चलना, गलती से भी लॉस में बेचना मत। शायद यार अभी लॉस में बेच दोगे तो यार आ, अच्छा लगेगा कि यार कंपनी का शेयर मैंने कम लॉस में निकाल दिया या ऐसा होगा।
पर लॉन्ग रन के अंदर आप लोगों को ज़रूर से थोड़ा बहुत यहाँ पर से दुख होगा कि यार तब यहाँ पर से थोड़ा होल्ड कर लिया होता तो यार अभी बहुत अच्छा प्रॉफिट मिलेगा, ठीक है, मतलब मिलता। तो यार ये चीज़ आप लोग ज़रूर से ध्यान में रख के चलना। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं अगली कंपनी के बारे में। अगली कंपनी आ जाती है Latentview Analytics. ये कंपनी की बात करें, कंपनी का कंसोलिडेटेड रिजल्ट आप लोगों के सामने प्रेजेंटेड है। सारी अमाउंट वो मिलियंस में बताई गई है। क्वार्टर एंड क्वार्टर पे इसके ऊपर रिजल्ट को कंपेयर करेंगे, ये इस क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट देखने को मिल जाता है। कंपनी की इनकम की बात करें तो revenue from operation and other income को मिलाकर कंपनी का टोटल इनकम इस क्वार्टर के अंदर one thousand six hundred seventy four point five million rupees का देखने को मिलता है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी की इनकम में एक अच्छा जंप है। बाकी इस कंपनी के एक्सपेंस की बात करें तो एम्प्लॉय की कॉस्ट के अंदर कंपनी का ज़्यादातर एक्सपेंस जाता है। टोटल एक्सपेंस की बात करें तो यार one thousand fifty five point zero four million rupees का कंपनी का टोटल एक्सपेंस है। जिस प्रकार की इनकम बढ़ी है वैसे वैसे कंपनी के एक्सपेंस भी बढ़ते हुए नजर आ जाता है। बाकी इस कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करें तो टैक्स एंड एक्सपेंस आइटम काटने के बाद कंपनी का five hundred twenty four point seventy three million rupees का नेट प्रॉफिट देखने को मिलता है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले अच्छी तरीके से बढ़ा है, जो एक बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है। बाकी इस कंपनी के अर्निंग पर शेयर आप लोग देखने जाओगे तो यार वो भी यहाँ पर टू पॉइंट सिक्स रुपीज़ पर आ चुके हैं, जो भी यहाँ पर से धीरे धीरे करके ओवरऑल यहाँ पर अर्निंग पर शेयर में आप लोग ऐसा बोल सकते हो पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले फ्लैट रिटर्न है। बाकी यार क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर एक अच्छा जंप देखने को मिलता है। ओवरऑल रिजल्ट इस कंपनी का Latentview Analytics इस कंपनी का ठीक ठाक देखने को मिलता है, ना बहुत अच्छा ना बहुत बुरा, इस प्रकार का कंपनी का रिजल्ट देखने को मिलता है। इस कंपनी के अंदर यहाँ पर क्या करना चाहिए इसकी बात करें तो देखो एक चीज़ ज़रूर से बोलूँगा, कंपनी का यहाँ पर से अभी अच्छा टाइम चल रहा है, कंपनी यहाँ पर अच्छा परफॉर्मेंस करी है। रिटर्न्स भले ही यहाँ पर कंपनी के कुछ खास अच्छे ना बने हो, बाकी यार इस कंपनी के अंदर जिन लोगों ने आईपीओ में पैसा लगाया था और पहले दूसरे दिन निकल गए थे उन लोगों के पैसे बहुत अच्छे बने हैं, ठीक है। तो उस हिसाब से देखने जाए तो कंपनी ने पैसा बनाकर ज़रूर से दिया है, पर थोड़ा यहाँ पर से आप लोग ऐसा बोल सकते हो जिन लोगों ने हाई वैल्यूएशन के ऊपर खरीद लिया उन लोगों को अभी दिक्कत आ रही है, ठीक है। अभी करना क्या चाहिए इसकी बात कर लेता है तो देखो मेरा यहाँ पर इस कंपनी को लेकर सलाह भाई बाय का रेटिंग ही रहेगा और अभी यहाँ पर इस कंपनी के अंदर खरीदारी करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। खरीदारी कौन कौन से लेवल्स के ऊपर करनी है तो देखो एक तो यहाँ पर से तीन सौ आठ रुपये का लेवल है, ये लेवल्स के ऊपर आता है तो कंपनी के शेयर में आप लोग एक्यूमुलेशन कर सकते हो, खरीदारी कर सकते हो। या यहाँ पर तीन सौ पचास रुपये का लेवल तो ज़रूर से सपोर्ट का काम कर रहा है, पर मेरी सलाह नहीं रहेगी खरीदारी करने की। तीन सौ आठ रुपये के आसपास तीन सौ रुपये पर आता है कंपनी का शेयर, तो ज़रूर से इस कंपनी के शेयर में खरीदारी करके चलना। और एक चीज़ ज़रूर से बोलूँगा, वैल्यूएशन के हिसाब से थोड़ा सा अभी भी ये कंपनी का शेयर महंगा है, पचास के आसपास के पीई पर चल रहा है। तो मेरी सलाह ये रहेगी कि यार इस कंपनी के अंदर बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में इन्वेस्टमेंट मत कर देना। तीन सौ रुपये के आसपास थोड़ा पैसा बचा कर रखना, बाद में यहाँ पर शायद ज़रूरत पड़ जाए बाय ऑन डीप करने की, ठीक है। बाकी यार ओवरऑल ये कंपनी बढ़िया है, लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से इस बिजनेस का, इस कंपनी का यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा अच्छा काम आने वाला है। कंपनी यहाँ पर से business analytics, data analytics, data science मतलब डेटा साइंस होती है, डेटा इंजीनियरिंग होती है, उससे रिलेटेड यहाँ पर कंपनी बिजनेस करती है। कंपनी के बारे में पूरा डिटेल वीडियो चाहिए तो भी आप लोगों के लिए मैं बना कर दे दूंगा। बाकी बिकवाली करना चाहते हो तो भाई चार सौ दस रुपये का लेवल है, चार सौ सॉरी पाँच सौ रुपये के आसपास का लेवल है, छः सौ रुपये, छः सात सौ बीस रुपये, ये कुछ लेवल्स है जहाँ पर आप लोग शॉर्ट टर्म के लिए खरीदा था तो इन लेवल्स के ऊपर आता है तो कंपनी के शेयर में बिकवाली कर सकते हो। बाकी यार हाई रिस्क हाई रिटर्न के साथ इस कंपनी के अंदर ज़रूर से कंटिन्यू एंड होल्ड करना चाहिए, मेरे को तो यही लगता है जो आप लोग रिस्की पोर्टफोलियो बना रहे हो तो, ठीक है। अभी यहाँ पर बात कर लेते हैं अगली कंपनी के बारे में। अगली कंपनी आ जाती है Tatva Chintan फार्मा। कंपनी का कंसोलिडेटेड रिजल्ट आप लोगों के सामने प्रेजेंटेड है, सारी अमाउंट वो मिलियंस में बताई गई है। क्वार्टर इन क्वार्टर बेस के ऊपर रिजल्ट को कंपेयर करेंगे, ये इस क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट देखने को मिल जाता है। कंपनी की इनकम की बात करें तो भाई revenue from operation and other income को मिलाकर कंपनी का टोटल इनकम इस क्वार्टर के अंदर देखने को मिलता है one thousand two hundred twenty one point twenty seven million rupees का। क्वार्टर इन क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी की इनकम में एक अच्छा जंप देखने को मिल जाता है। बाकी इस कंपनी के एक्सपेंस की बात करें तो कॉस्ट ऑफ रॉ मटेरियल के अंदर एंड अलग अलग यहाँ पर बहुत सारे कॉस्ट को मिलाकर कंपनी का टोटल एक्सपेंस देखने को मिलता है one thousand seventy nine point zero four million rupees का। जिस प्रकार से कंपनी की इनकम बढ़ी है वैसे कंपनी के एक्सपेंस भी बढ़ते हुए नजर आ जाते हैं। बाकी इस कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करें तो टैक्स एंड एक्सपेंशनल आइटम काटने के बाद कंपनी का net profit one hundred sixteen point twenty three million rupees का देखने को मिलता है। क्वार्टर इन क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी के नेट प्रॉफिट में जंप है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी के नेट प्रॉफिट में एक बहुत ही बड़ी गिरावट आती हुई नजर आ जाती है। बाकी इस कंपनी के अर्निंग पर शेयर की बात करें, E P S five point twenty four rupees पर ट्रेड हो रहा है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर बढ़ा है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले फिफ्टी परसेंट तक की गिरावट आती हुई नजर आ जाती है। ओवरऑल इस कंपनी का रिजल्ट है भाई यहाँ पर डिसेंट देखने को मिलता है, ना बहुत अच्छा ना बहुत बुरा, इस प्रकार का कंपनी ने रिजल्ट प्रेजेंट किया है। अभी यहाँ पर बात कर लेते हैं कंपनी के शेयर में करना क्या चाहिए। तो देखो कंपनी के शेयर में यहाँ पर कुछ लेवल्स है जहाँ पर खरीदारी और बिकवाली करने के मौके हैं। मैं हमारे व्यूअर्स एंड सब्सक्राइबर को एक ही चीज़ बोलूँगा, कंपनी की वैल्यूएशन है ना वो अभी करंट लेवल के ऊपर बहुत ही ज़्यादा हाई है। एक सौ पाँच के पीई के आसपास कंपनी का शेयर ट्रेड हो रहा है। उस हिसाब से देखने जाए तो यार इस कंपनी के अंदर अभी इन्वेस्टमेंट करने में ज़्यादा समझदारी है नहीं, बिल्कुल भी समझदारी नहीं है। मेरा यहाँ पर सलाह रहेगा ये लेवल इक्कीस सौ रुपये पर के आसपास कंपनी का शेयर ट्रेड हो रहा है, इससे 50% तक की गिरावट आती है तो यार इस कंपनी के अंदर ख़रीदारी करनी चाहिए। मेरा पर्सनल व्यू ऐसा है, ठीक है। एक चीज़ ज़रूर से बोलूँगा, आने वाले समय में कंपनी का शेयर यहाँ पर एक हज़ार रुपये के आसपास या बारह सौ रुपये के आसपास आता है तो यार इस कंपनी के अंदर इन्वेस्टमेंट करने का सोचेंगे। बाकी यार अभी तो भाई इस कंपनी के अंदर मैं पर्सनली इन्वेस्टमेंट नहीं करने वाला हूँ, ऐसा मेरा व्यू है। बाकी आप लोग अपनी तरीके से यहाँ पर चल सकते हो। बाकी यार हमारे व्यूअर्स एंड सब्सक्राइबर को अभी के लिए इस कंपनी से दूर रहने की सलाह रहेगी और जो लोग इन्वेस्टेड है उन लोगों को होल्ड करने की सलाह रहेगी। ये कंपनी बहुत ही ज़्यादा मतलब आप लोग बोल सकते हो रिटर्न कमा कर दे सकती है, जो हम लोग सोच नहीं सकते ना उतना अच्छा रिटर्न ये कंपनी कमा कर दे सकती है, ठीक है। और ये कंपनी यहाँ पर क्या काम करती है जिन लोगों को नहीं पता है उन लोगों को बता दूँ, ये कंपनी का बहुत ही बड़ा डाइवर्सिफाइड बिजनेस है, या आप लोग बोल सकते हो पोर्टफोलियो है, प्रोडक्ट पोर्टफोलियो है, जिसमें ये company structure, structure directing agent ये कंपनी बनाती है। इसके साथ साथ फेस ट्रांसफ़र क्रिस्टलाइंस ये कंपनी बनाती है एंड और भी बहुत सारे इलेक्ट्रोलाइसिस सॉल्ट, ये बैटरी बनाने के लिए जो इलेक्ट्रोलाइसिस सॉल्ट होता है ना वो भी ये कंपनी बनाती है। एंड और भी यहाँ पर फार्मास्यूटिकल एंड एग्रोकेमिकल इंटरमीडिएट्स ये कंपनी बनाती है। स्पेशलिटी केमिकल सेक्टर से भी ये कंपनी जुड़ी हुई है, ठीक है। इसलिए यहाँ पर ये कंपनी का डाइवर्सिफाइड बिजनेस मॉडल होने की वजह से लॉन्ग रन में इस कंपनी को बहुत ही ज़्यादा फायदा होगा। तो इन्वेस्टेड हो तो होल्ड रखना। बाकी यार मैं पर्सनली अपनी बात करूँ या हमारे व्यूअर्स एंड सब्सक्राइबर की बात करूँ तो यार पंद्रह सौ से लेकर बारह सौ रुपये मैक्सिमम इस कंपनी के शेयर की ये प्राइस देनी चाहिए। इस वैल्यूएशन के ऊपर कंपनी के शेयर को खरीदना चाहिए। और अराउंड अराउंड ये कंपनी का शेयर है ना तीस से पैंतीस के आसपास आता है तो यार इस कंपनी के अंदर एक्यूमुलेशन कर सकते हो, ठीक है। मतलब तीस, पैंतीस, चालीस के पीई पर आता है तो इस कंपनी के अंदर एक्यूमुलेशन कर सकते हो, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही। गुड बाय, गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.